नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको navratri गणेश पूजा जो हम घर में करते हैं ना दोस्तों, उसके लिए सजावट का एक छोटा सा आइडिया दे रही हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये मैंने एक चुन्नी दीवार पे लगाई और उसको दोनों तरफ से खोल दी, जरी की चुन्नी है दोस्तों। ये फ्लावर के मैंने कुछ गार्लैंड्स जो आर्टिफिशियल है वो लगा दिए, लाइट्स लगा दी दोस्तों, और ये एक बैकड्रॉप तैयार हो गया अच्छा सा। ये देखिए, चूंकि अभी navratri तो नहीं है, मैंने राधे कृष्ण जी का एक रख लिया है आइडल। और ये देखिए, ये कलश, ये दिया, यहाँ आप अपना मनचाहा सामान रख सकते हैं दोस्तों। ये लाइट्स, ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है दोस्तों। तो मैंने देखा कि एक बार मेरे व्यूअर्स को बता दिया जाए कि कम से कम सामान में हम कैसे डेकोर कर सकते हैं दोस्तों। और मैंने देख लीजिए, कहीं भी फैंसी लाइट्स का या एलईडी लाइट्स का, मैंने वही लाइट्स इस्तेमाल किए दोस्तों जो नॉर्मल लड़ियाँ आती है, जिनको हर कोई अफोर्ड कर सकता है। ये देखिए दोस्तों, पहले मैं सोच रही थी मैं एलईडीज लगाऊं, लेकिन ये ठीक है दोस्तों, ये बहुत अच्छी लग रही है दोस्तों। इनका येलो कलर जो पिंक चुन्नी में से रिफ्लेक्ट हो रहा है ना, तो इतना खूबसूरत लग रहा है कि मैं क्या बताऊं, मेरी तो नज़र नहीं हट रही, अभी से ऐसा लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, जैसे राधा कृष्ण की पूजा भी आप करें, दुर्गा जी, गणेश जी, ganesh chaturthi पे आप बिठा सकते हैं, जन्माष्टमी पे आप कर सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल प्लेन और बहुत ही खूबसूरत decoration है दोस्तों, और बहुत ही प्यारी लग रही है। इस तरह की decoration आप करें तो बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों। और मुझे भी बड़ी खुशी होती है आप लोगों को बताने में। और बहुत ही ये कम सामानों में, और घर की पूजा के लिए देखिए हमने कपड़े पे लाल कपड़ा बिछा दिया दोस्तों चौकी पे, और ये चौकी पर हमने ये सब सामान लगा दिया। ये तो बना बनाया कलश है दोस्तों, मैंने रख दिया, ये दिया रख दिया। तो बहुत ही, कोई भी देवी देवता की आप घर में पूजा करते हैं ना दोस्तों, तो किसी भी प्लेस पे दिशा विशा का ध्यान रखें दोस्तों। ये तो मैंने आपको एक सैंपल दिखाया है, दिशा का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो दिशा हमेशा पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठें, ऐसा अरेंजमेंट होना चाहिए पूजा का। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो like करें, comment करें, share करें और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें दोस्तों। मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं बताएं, मुझे अपनी राय दें, मुझसे क्वेश्चन पूछें। नमस्कार।